Class ninth के लिए science के इस नए लेक्चर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चैप्टर हमारा चल रहा है force and laws of motion. आज के इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे, multiple choice type question होगा, उसे हम सॉल्व करेंगे। हम आज 11, 11 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये सारे आपके कॉन्सेप्ट को बिल्डअप करने के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो इस वीडियो के लिए जो प्री रिक्विजिट है वो है फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। इस चैप्टर के फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन तक जो भी टॉपिक्स है NCERT में दिया गया जो भी टॉपिक्स है, अगर आपने उन टॉपिक्स को क्लियर कर लिया है तो फिर आप इन क्वेश्चंस को बड़े आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि अब से पहले इस चैप्टर के लिए चार वीडियोस बन चुके हैं। उन चार वीडियोस से आप जो बेसिक कॉन्सेप्ट है फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन तक का, वो आप क्लियर कर सकते हैं। उन वीडियोस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और उन्हीं वीडियोस पे बेस्ड होगा ये 11 क्वेश्चंस। चलिए एक एक करके देखते हैं। पहला जो क्वेश्चन है वो ये पूछता है कि which of the following are correct about force. Force के बारे में इनमें से कौन सी चीज़ें जो है वो सही है। एक से ज़्यादा सही आंसर भी हो सकता है, मैं आपको बता दूं। चलिए पहला ऑप्शन क्या कहता है, it is a pull और push. अगर आप किसी बॉडी को, आप अगर इस बॉडी को धकेलते हैं अपने से दूर तो ये push हो गया, या फिर इसे पकड़ के आप अगर खींचते हैं तो इसे हम pull कहते हैं। आप चाहे धकेले या फिर अपने तरफ खींचे, आप जो चीज़ इस बॉडी पे अप्लाई कर रहे हैं वही force है। So force, yes, it is a pull और push. अगला ऑप्शन देखें, it is measured in newtons. Absolutely, इसका जो यूनिट है उसे न्यूटन कहा जाता है। वैसे न्यूटन क्या है एग्जैक्टली, एक न्यूटन का मतलब कित-, कितना है या क्या है, इसके बारे में हमने बात नहीं किया है अब तक, लेकिन हमें ये पता है, अब तक जो भी हमने पढ़ा इसमें हमने, हमें ये पता है कि, अ, force का जो यूनिट है वो एक यूनिट न्यूटन भी होता है। तो ये भी एक सही जवाब है। वैसे न्यूटन के बारे में डिटेल्स में हम लोग सेकंड लॉ जब पढ़ेंगे, Newton second law, law of motion, उस समय हम इसके बारे में डिटेल्स में जानेंगे कि ये एग्जैक्टली न्यूटन है क्या, एक न्यूटन का मतलब क्या है। तो फिलहाल के लिए हमें सिर्फ इतना पता है कि force का यूनिट न्यूटन होता है, एक यूनिट न्यूटन होता है, जो कि इसका एसआई यूनिट भी है। सो यहाँ पर मैं बता दूं ये इसका एसआई यूनिट भी है। तीसरा ऑप्शन देखते हैं, सेवरल ऑफ इट, मतलब सेवरल ऑफ फोर्सेस, बहुत सारे फोर्सेस कैन एक्ट टुगेदर, एक साथ एक्ट करके वो balanced या unbalanced forces बना सकता है।
ये भी सही है। देखिए, अगर एक ब्लॉक है मान ले और आप इसे इस डायरेक्शन में पुश कर रहे हैं मान ले दो न्यूटन से, और इस डायरेक्शन में भी उसे पुश कर रहे हैं, कोई और मान ले पुश कर रहा है या खींच रहा है दो न्यूटन से, सो दोनों फोर्सेस का मैग्नीट्यूड देखें सेम है, लेकिन उसका डायरेक्शन अपोजिट है। तो इस बॉडी पे जो नेट force लगेगा वो नेट force जीरो होगा। ऐसा सिचुएशन में आपको पता है, प्रैक्टिकली भी आप करके देख सकते हैं, ऐसा सिचुएशन में आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि ये बॉडी, इसमें कोई मोशन सेटअप नहीं होगा, भले इसका शेप साइज में चेंज हो जाए। अगर मान लें कि एक स्प्रिंग है और इसे दोनों तरफ से खींचा जा रहा है, इधर से भी और इधर से भी, तो ये स्प्रिंग जो है ये एलोंगेटेड हो जाता है, लंबा हो जाता है, इसका शेप चेंज हो जाता है, लेकिन इसमें कोई मोशन सेटअप नहीं होता है। तो भले ही इस केस में इसका शेप साइज चेंज हो जाए, लेकिन इसमें कोई मोशन नहीं आता है। और जब नेट force ज़ीरो होता है, ऐसे केसेस में नेट force ज़ीरो होता है, तो ऐसे सिचुएशन में इन दोनों फोर्सेस का जो सेट है इसे हम balanced forces कहते हैं। यहाँ पर फोर्सेस जो है balanced है, अपोजिट डायरेक्शन में है और इक्वल है, तो एक दूसरे को बैलेंस कर रहा है, एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल कर रहा है। तो ये balanced forces का एग्जाम्पल हो गया। और मान ले कि अगर एक तरफ से खींचा जाए चार न्यूटन के force से और दूसरे तरफ से एक न्यूटन के force से खींचा जाए, तो ऐसे में इस डायरेक्शन में एक नेट force एक्ट कर रहा है जो कि तीन न्यूटन का होगा। तो इस तरह के केसेस में इन दोनों फोर्सेस का सेट को हम unbalanced forces कहते हैं। तो बहुत सारे फोर्सेस एक साथ एक्ट करके balanced और unbalanced दोनों ही तरह के फोर्सेस क्रिएट कर सकता है, तो ये ऑप्शन भी सही है। चौथा ऑप्शन देखें, force always change velocity of an object. तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान दें, आप कुछ देर इसके बारे में सोचें, क्या ये सही है? हमने इससे पहले बात किया कि एक बॉडी पे अगर आप force अप्लाई करें तो इसके velocity में चेंज आता है, velocity चेंज करता है। अगर मान ले रुका हुआ है तो इसमें मोशन आ जाएगा, तो ज़ीरो से नॉन ज़ीरो velocity हो जाएगा, या फिर मान ले ये मूव कर ही रहा है और आपने और force लगा दिया तो ये और तेज़ी से मूव करेगा, मतलब velocity में चेंज हो जाएगा। हो सकता है कि कोई बॉडी इस तरह से मूव कर रहा है, आपने एक बैट से स्ट्राइक किया, इसे एक मान ले एक वुडन वुडन ब्लॉक से आपने स्ट्राइक किया तो ये इस डायरेक्शन में चलने लगेगा, तो यहाँ डायरेक्शन भी चेंज हो सकता है, तो डायरेक्शन चेंज हो तब भी velocity चेंज होता है। तो हमें पता है कि force velocity को चेंज करता है, लेकिन क्या ऑलवेज चेंज द velocity? अगर unbalanced forces हो तो वो velocity को चेंज करता है, लेकिन इस एग्जाम्पल में हमने क्या देखा था, balanced force लग रहा है, इस स्प्रिंग पे balanced force लग रहा है, तो अब इस केस में ये velocity को चेंज नहीं करता है, मोशन में कोई भी इफेक्ट नहीं डालता है, सिर्फ शेप और साइज इसका चेंज हो जाता है। तो ये ऑलवेज कहना गलत हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे फोर्सेस मिलके अगर balanced forces बना दे तो फिर ये velocity में चेंज नहीं लाता है। सो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये ऑप्शन जो है ये ऑप्शन गलत है। आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ।
A block is sitting on a table. चलिए एक table है, ये table टॉप है और ये, ये उसके लेग्स हैं और इसके ऊपर एक ब्लॉक रखा हुआ है ऐसे। अब इस ब्लॉक के बारे में पूछा जा रहा है कि इसका velocity है 0 मीटर पर सेकेंड। ऑब्वियसली ये ब्लॉक रुका हुआ है, it is sitting on a table, रुका हुआ है, रेस्ट में है, तो velocity इसका 0 मीटर पर सेकेंड हुआ, ये तो मूव नहीं कर रहा, सो पोजीशन अपना चेंज नहीं कर रहा, 0 मीटर पर सेकेंड हुआ। दूसरा ऑप्शन देखिए, acceleration is not equal to 0 metre per second squared. इसका एक्सेलरेशन कितना होगा, ये 0 होगा या फिर नॉन जीरो होगा? 0 या नॉन जीरो एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन है क्या? एक्सेलरेशन है change in velocity divided by कितने समय में वो चेंज हुआ। वैसे ये अगर table में रुका का रुका रह जाए तो आप सोचिए इसका अभी velocity कितना है, 0 मीटर पर सेकंड, 0 मीटर पर सेकंड। कुछ देर बाद मान ले 2 सेकंड बाद आपने देखा तो आप पाएंगे इसका जो velocity है ये 0 मीटर पर सेकंड ही है। तो चेंज इन velocity कितना हो गया, चेंज इन velocity is 0, तो acceleration कितना हो जाएगा, 0। तो acceleration 0 है, तो ये ऑप्शन जो है ये गलत है। अब देखिए unbalanced forces are acting on it. अगर ये बॉडी यहां रुका हुआ है तो क्या unbalanced forces एक्ट कर रहा है या balanced forces एक्ट कर रहा है? ऑब्वियसली अगर unbalanced forces एक्ट करता तो उसका मोशन चेंज होता, अगर ये रुका हुआ है तो ये मूव करने लगता, लेकिन ये रुका का रुका ही रह गया, इसका जो स्टेट है उसी स्टेट में ये रह गया। मतलब इस पे अगर force एक्ट कर भी रहा है, ऑब्वियसली कर रहा है, तो कर भी रहा है तो वो balanced forces है, इसीलिए इसके मोशन में कोई चेंज नहीं हो रहा, इसके स्टेट में कोई चेंज नहीं हो रहा। देख लेते हैं balanced force कैसे लग रहा है यहाँ पर। देखिए इस बॉडी पे, देखिए इस बॉडी पे नीचे की तरफ gravitational force, force due to gravity ये एक्ट करेगा, और ये table जो है इसे रोके रखने के लिए इसे ऊपर की तरफ पुश करता है, जिसे कि नॉर्मल रिएक्शन या नॉर्मल force कहा जाता है, नॉर्मल रिएक्शन। और इसका जो वैल्यू होता है ये इसी के बराबर होता है, इसीलिए ये दोनों forces एक दूसरे को बैलेंस कर देता है, कैंसिल कर देता है, और इसमें कोई मोशन सेटअप नहीं होता है, और इसीलिए ये it is sitting on a table, rest में रह जाता है ये। तो ये ऑप्शन गलत है, unbalanced forces इसमें एक्ट नहीं कर रहा, बल्कि balanced forces इसमें एक्ट कर रहा है। ये ऑप्शन, ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Which of the following is being acted upon by unbalanced forces? जो चार ऑप्शन दिया गया इनमें से कौन-कौन सा ऐसा है जिसमें कि unbalanced forces एक्ट कर रहा है। पहला, a falling ball, freely falling ball मान ले, ये बॉल नीचे की तरफ गिर रहा है। अब नीचे की तरफ जब एक बॉल गिरता है, मान ले यहाँ से आपने इसे छोड़ दिया, यहाँ से छोड़ दिया, अब ये नीचे गिरने लगा है। सो ये बॉल अब नीचे गिर रहा है तो इस पे एक्ट कर रहा है gravity, so force due to gravity नीचे एक्ट कर रहा है, और बहुत ही छोटा सा force, uh, due to, uh, buoyancy of air and aerial drag, ये सारे फोर्सेस जो है एयर के रेजिस्टेंस के कारण इसे जो ऊपर की तरफ वो धकेल रहा है, वो सारे जो फोर्सेस है उसका अमाउंट बहुत कम होता है। ये ड्यू टू ग्रेविटी जो force है ये काफ़ी ज़्यादा होता है, इसीलिए बॉडी जब नीचे गिरता है, इस क्लिफ से अगर आप बॉल को नीचे गिरा दें तो क्या होता है, ये एक्सीलरेटेड होता है, धीरे धीरे इसका स्पीड जो है ये बढ़ते जाता है। अब स्पीड क्यों बढ़ रहा है? इसमें कुछ ना कुछ एक्ट कर रहा है, unbalanced force एक्ट कर रहा है, इसीलिए इसका velocity जो है ये कंटिन्यूअसली इंक्रीज करता है जितना नीचे गिरता है। सो velocity में चेंज हो रहा है। velocity में चेंज क्यों हो रहा है? क्योंकि इस पे force एक्ट कर रहा है, और ऐसा वैसा force नहीं, अगर balanced force एक्ट करता तो velocity में कोई चेंज नहीं होता। यहाँ पर unbalanced force एक्ट कर रहा है, unbalanced force, इसीलिए इसके velocity में चेंज होता है। ये पहले तो धीरे धीरे गिरता है, जितना ये नीचे जाते जाता है उतना इसका velocity का मैग्नीट्यूड बढ़ते जाता है। So a freely falling ball जो है, अ falling ball, ये हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया, acted upon by unbalanced forces. Yes, freely falling ball अगर हो तो इसमें unbalanced forces एक्ट कर रहा है। मुझे यहाँ, अ, थोड़ा डिटेल्स में कहना चाहिए था, freely falling ball, freely falling ball, क्योंकि अगर सिर्फ falling ball हो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि किसी गेंद को आप नीचे की तरफ गिरा रहे हैं, नीचे की तरफ ले जा रहे हैं एंड, एंड आप इसे, अ, कांस्टेंट velocity से नीचे की तरफ ले जा रहे हैं, तो ये फ्रीली falling ball अगर कहें तो बेहतर होता है। अगला option, a book resting on a table. इससे पहले ही हमने बात कर लिया, ये table है मान ले, इस पे किताब रखा हुआ है, तो इसमें कौन से फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं, balanced forces, इसीलिए ये रेस्ट में ही रह गया है। सो ये balanced forces है, यहाँ पर एक्ट कर रहा है, तो ये ऑप्शन जो है ये गलत है। A ball hanging by a rope, चलिए ये सीलिंग है, एक बॉल रस्सी से बाँध दिया गया, तो इसका मोशन है कुछ, इसका velocity कितना है, जीरो, जीरो को जीरो रह गया इसका velocity, ये रुका रह गया, रेस्ट में रह गया, ये रेस्ट में ही है। क्यों रेस्ट में है? Balanced forces एक्ट कर रहा है इसीलिए रेस्ट में है। इस बॉल को नीचे की तरफ gravity, force due to gravity नीचे खींच रहा, लेकिन ये रस्सी ऊपर की तरफ इसे पकड़े रखा है, खींचे रखा है, नीचे जाने नहीं दे रहा। इस force को कहा जाता है टेंशन।
टेंशन, इन सब के बारे में भी हमने पिछले वीडियोस में बात किया है। सो टेंशन से ये इसे ऊपर की तरफ खींचे रखता है और दोनों ये टेंशन जो है और ये फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होता है, डायरेक्शन देखिए ऑपोजिट होता है। तो ये एग्जाम्पल है balanced forces का। This is not an example of unbalanced forces. A car moving with a constant velocity, a car अगर कांस्टेंट velocity से मूव करे, देन कांस्टेंट velocity से अगर मूव करे, इसका मतलब क्या है? velocity कांस्टेंट है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि इस पे unbalanced forces एक्ट नहीं कर रहा है। Unbalanced forces एक्ट करता तो ये velocity कांस्टेंट नहीं रहता, velocity चेंज करता। तो ये भी unbalanced forces का एग्जाम्पल नहीं है। Unbalanced होता तो ये velocity कांस्टेंट नहीं होता, चेंज करता। यहाँ पर ऑब्वियसली balanced forces एक्ट करता है। कैसे करता है? देखिए friction जो है, बहुत सारे friction यहाँ पर काम करता है। ये नीचे जो रोड है उसके साथ टायर जो है इसके बीच friction होता है, तो ये इसे रिटार्ड करता है, इसका, इसके velocity को घटाने का कोशिश करता है या घटाता है। और इसका जो इंजन है, ये जो इंजन है, इंजन कंटिन्यूअसली फ्यूल को बर्न करता है और एक फोर्स क्रिएट करता है और जिसके कारण कार आगे की तरफ मूव करता है। तो ये फोर्स, इस फोर्स के कारण कार आगे की तरफ जा रहा है, फ्रिक्शनल फोर्स इसे रोकने का कोशिश करता है। दोनों का दोनों फोर्सेस अगर बैलेंस में आ जाए तो फिर वो कांस्टेंट velocity से मूव करेगा, उसका velocity में कोई चेंज नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं। Which of the following are correct about friction? Friction के बारे में ये इनमें से कौन सी चीज़ें हैं जो सही है? It is a force. Yes, हमें पता है friction is a force. एक बॉल को अगर आप रोल कर दे तो ये चलते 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 रुक जाता है। क्यों रुक जाता है? क्योंकि friction जो है, ये नीचे का जो सरफेस है और बॉल का जो सरफेस है, इन दोनों के बीच एक्ट करता है। बॉल अगर इधर मूव कर रहा है तो friction उसे पीछे की तरफ, पीछे की तरफ फोर्स लगाता है। friction एक फोर्स है, इसीलिए ये बॉल धीरे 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 रुक जाता है कुछ दूर जाके। रुकता क्यों है? इस पर ज़रूर फोर्स लग रहा है। कौन सा फोर्स लग रहा? फ्रिक्शनल फोर्स। तो इट इज़ अ फोर्स, ठीक है। It reduces the motion of a moving body. Yes, friction एक मूविंग बॉडी का जो मोशन है उसे कम करता है। ये बॉल अभी तेज़ी से मूव कर रहा, मान ले दो मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा, friction इसे पीछे की तरफ धकेल रहा है, इसका जो velocity है इस velocity को घटाता है। कुछ दूर बाद जाके आप पाएंगे ये थोड़ा स्लो हो गया, वन मीटर पर सेकेंड हो गया, वन मीटर पर सेकेंड, और वैसे ही चलते चलते कुछ दूर बाद आप पाएंगे ये ज़ीरो मीटर पर सेकेंड हो गया इसका velocity, मतलब ये रुक गया, रेस्ट में आ गया। तो It is a force और ये it reduces the motion of a moving body, ये भी सही है। It is auto adjusting. Auto adjusting का मतलब क्या है, हमने friction के वीडियो में बात किया था, चलिए थोड़ा बहुत अभी भी बता देता हूँ एक बार फिर। आप मान ले एक ब्लॉक को, बड़े से ब्लॉक को आप धकेल रहे हैं, आपने force अप्लाई किया एक न्यूटन, आपने देखा ब्लॉक मूव नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा, कौन इसे रोक रहा, ये इस एक न्यूटन को कौन बैलेंस कर रहा, कौन कैंसिल कर रहा? यहाँ इस सरफेस में, ये जो सरफेस है यहाँ पर एक फ्रिक्शनल force पीछे की तरफ एक्ट कर रहा जो कि इसको कैंसिल कर रहा। तो अभी ये जो फ्रिक्शनल force है, चलिए एफ सब एफ कर देता हूँ, frictional force now it is one newton, ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर रहा। आपने थोड़ा सा force बढ़ाया, दो न्यूटन किया, अब भी आप देखेंगे कि ये ब्लॉक मूव नहीं कर रहा, आपने देखा मूव नहीं किया। तो ये फ्रिक्शनल force ऑब्वियसली अब अपने आप को ऑटो एडजस्ट करके दो न्यूटन का बना लिया। इस तरह से आप force बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, ब्लॉक मूव नहीं कर रहा। आप भी एक समय आया आपने काफ़ी ज़्यादा force लगाया, फॉर एग्जांपल कि आपने आपने force लगा दिया दस न्यूटन का, उस समय ये ब्लॉक मूव कर गया। क्यों मूव कर गया? क्योंकि friction अपने आप को बढ़ा रहा था, बढ़ा रहा था, बढ़ा रहा था, बढ़ा रहा था, auto adjusting था ना, ये अपने आप को एडजस्ट कर रहा था, इसके साथ बढ़ा रहा था, बढ़ा रहा था। लेकिन इसका लिमिट है, मैक्सिमम लिमिट है। लेट अस से इसका लिमिट अभी है नाइन न्यूटन का लिमिट है, तो इससे ज़्यादा फ्रिक्शनल force क्रिएट नहीं हो सकता है। ये डिपेंड करता है इस सरफेस पे और इस बॉडी के वेट पे, ये फ्रिक्शनल force का मैक्सिमम लिमिट। तो एग्जाम्पल के तौर पे मान लें नाइन न्यूटन का था ये मैक्सिमम लिमिट इसका। अब की बार अगर आप force और ज़्यादा बढ़ा देते हैं, दस न्यूटन का कर देते हैं, तो ये नौ न्यूटन से ज़्यादा बढ़ नहीं सकता इस ये फ्रिक्शनल force. मैं फिर से बता दूं, ये एक एग्जाम्पल है नाइन न्यूटन, ये बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है, इस बॉडी के वेट पे और साथ ही साथ सरफेस के रफनेस, रफनेस पे। तो अब, अब की बार देखिए ये unbalanced force हो जाएगा और ये बॉडी इस डायरेक्शन में मूव करने लगेगा। तो ये friction जो है it is auto adjusting and it has a maximum limit. Yes, अगर ऐसा नहीं होता, अगर इसका कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं होता, ये अपने आप को पूरी तरह से हमेशा एडजस्ट करते ही रहता, तो कोई भी बॉडी स्लाइड नहीं करता, कोई भी बॉडी मूव नहीं कर पाता, एक सरफेस के ऊपर कोई भी बॉडी मूव नहीं कर पाता, क्योंकि आप जितना भी force लगा देते फ्रिक्शनल force उसे कैंसिल कर देता, उतना खुद को ऑटो एडजस्ट कर लेता। लेकिन एक लिमिट के बाद ये अपने आप को बढ़ा नहीं पाता है। So it has a maximum limit. Newton's first law of motion, sometimes called the law of, Newton के फर्स्ट लॉ को लॉ ऑफ inertia भी कहा जाता है, लॉ ऑफ inertia. आगे बढ़ते हैं। Inertia can be measured by using, किससे हम मेजर करते हैं? Inertia can be measured, measured, चलिए इसको काट देता हूँ, मेजर्ड बाय किससे? velocity से inertia मेजर किया जाता है, एक्सेलरेशन से, या मास से, या force से। तो मैं आपको बता दूं, जितना ज़्यादा मास बॉडी का उसका inertia उतना ज़्यादा, सो मास से inertia को मेज़र किया जाता है। इस पे हमने पिछले वीडियो में बात किया था, काफ़ी डिटेल्स में बात किया था।
Which of the following has the highest inertia? मतलब इनमें से किसका inertia सबसे ज़्यादा है? अ क्रिकेट बॉल, आप सोचिए, जिसका inertia किस पे डिपेंड करता है? It depends upon mass. जिसका भी मास ज़्यादा होगा उसका inertia ज़्यादा होगा। तो क्रिकेट बॉल का मास एक इंसान, एक आदमी, फुल्ली ग्रोन मैन, एक कार और एक बस, किसका मास सबसे ज़्यादा होगा? कौन सबसे ज़्यादा मैसिव है? उसका inertia सबसे ज़्यादा होगा। बस, इसका inertia इनमें से सबसे ज़्यादा है। Who stated first that no external force is required to keep a body in uniform motion in a straight line? किसने पहले कहा था सबसे पहले कि बाहर से किसी भी तरह के force अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है एक बॉडी को यूनिफॉर्म मोशन में रखने के लिए, uniform motion in a straight line में रखने के लिए? क्या एरिस्टोटल ने कहा था? एरिस्टोटल ने कहा था बॉडी को मोशन में रखने के लिए हमें हमेशा force अप्लाई करना होता है, अगर नहीं करेंगे तो बॉडी रुक जाएगा, क्योंकि उनके समय ये कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर नहीं था कि कोई भी बॉडी जब रोल कर रहा, मान ले एक बॉल रोल कर रहा या कोई भी बॉडी मूव कर रहा, तो यहाँ जो friction एक्ट कर रहा तो इस, इसे कंसिडर नहीं किया गया था। So day to day common life में जो दिखता था उसी के हिसाब से एरिस्टोटल ने कहा था ये, इसीलिए इसे एरिस्टोटल्स फैलेसी कहा जाता है। उसके बाद गैलीलियो आते हैं। गैलीलियो ने अपने, अपने इंक्लाइंड प्लेन एक्सपेरिमेंट से ये दिखाया कि एक बॉडी अगर वो यूनिफॉर्म मोशन में है तो उस पर कोई force न लगाए, वो हमेशा उसी मोशन में कंटिन्यू करेगा। उन्होंने ये दिखाया था कि एक बॉल को अगर यहाँ से छोड़ दे, ये रोल करते हुए आएगा और ये उसी लेवल तक चढ़ जाएगा जिस लेवल से इसे छोड़ा गया था। इस लेवल से इसे छोड़ा गया था तो ये बॉल उसी लेवल को रीच करेगा। अगर इस इंक्लाइंड प्लेन को थोड़ा और इसे इस इसका इंक्लिनेशन को अगर घटा दिया जाए तो इस तरह से बॉल रोल करके आएगा और ये उसी लेवल तक, लगभग लगभग उसी लेवल तक चढ़ता है। इसी तरह से अगर इसे और बढ़ा दे या इंक्लिनेशन को और घटा दे तो अब की बार बॉल इस तरह से आएगा और ऐसे यहाँ तक ये चढ़ेगा। तो उन्होंने ये आर्ग्यूमेंट दिया कि अगर ये हॉरिजॉन्टल हम कर दे तो अगर इसे हॉरिजॉन्टल कर दे पूरी तरह से, इंक्लिनेशन को ज़ीरो कर दे, तो ये बॉल आएगा और इस तरह से चलते जाएगा, चलते जाएगा, चलते जाएगा, क्योंकि ये लेवल जो है, जिस लेवल तक उसे पहुंचना है, जिस हॉरिजॉन्टल लेवल तक उस बॉल को पहुंचना है, जब के बाद वो जिस जगह पे पहुंच के वो रुक जाता है, उस लेवल को वो पहुंच ही नहीं पाएगा। तो ये बॉल जो है इस तरह से ये मूव करता ही जाएगा, करता ही जाएगा, हमेशा करता जाएगा। हाँ, प्रैक्टिकली यहाँ friction एक्ट करता है, इसीलिए ये बॉल रुक जाता है, लेकिन यहाँ से ये, ये हम समझ सकते हैं कि ये बॉल अगर friction ना हो तो ये हमेशा चलता ही जाएगा, चलता ही जाएगा। तो एक बॉडी को uniform motion in a straight line में रखने के लिए किसी भी तरह के force अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, वो इस वाले एक्सपेरिमेंट से जो कि गैलीलियो ने किया था, इस वाले एक्सपेरिमेंट से क्लियर हुआ था। आगे आइजैक न्यूटन ने गैलीलियो का जो काम था उसे आगे बढ़ाया और Newton's first law of motion जो है ये गैलीलियो का दिया हुआ जो स्टेटमेंट है वही है। आगे न्यूटन का सेकंड लॉ है मोशन का और थर्ड लॉ है, तो वहाँ न्यूटन का जो जो काम है वो काफ़ी सराहनीय है। लेकिन ये बात कि एक्सटर्नल force की ज़रूरत नहीं है किसी बॉडी को uniform motion in a straight line में रखने के लिए, ये बात पहली बार गैलीलियो ने कहा था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। An object in motion stays in motion. Oh, यहाँ डबल हो गया। An object in motion stays in motion, stays in motion. An object at rest stays at rest. An object in motion stays in motion, and, and an object at rest stays at rest until, कब तक, कब तक ये बॉल मान ले रुका हुआ है, ये कब तक रुका हुआ रहेगा? और मान ले एक बॉल ये मूव कर रहा है, ये it is moving, it is moving, v velocity से मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में, तो ये कब तक अपना मोशन को या अपने स्टेट को रिटेन करेगा? ये रुका हुआ है तो कब तक रुका हुआ रहेगा? अगर इस पर हम force लगाएं तो इसका तो इसका स्टेट चेंज होगा, लेकिन force अगर balanced हुआ तो, तो क्या होगा? तब तो ये चेंज नहीं करेगा अपना स्टेट। तो इसका स्टेट चेंज करने के लिए unbalanced force अप्लाई करना होता है, क्योंकि unbalanced force जो है, unbalanced force लगाने से, आप लोग ऑप्शन पढ़ रहे हैं ना, ऑप्शन एक बार पढ़ लें। Unbalanced force लगाने से चेंज इन velocity होता है, चेंज इन velocity, ठीक है, मतलब उसका स्टेट में चेंज होता है। हम इसे चेंज इन स्टेट भी कह सकते हैं, change in state, state of motion, या रेस्ट में हो तो वो मोशन में आ जाएगा। तो इसका स्टेट चेंज होता है unbalanced force अप्लाई करने से। क्या पूछा गया? An object in motion stays in motion and an object at rest stays at rest until, यहां ध्यान दें अनटिल है, until an unbalanced force acts on it. जब तक कि एक unbalanced force एक्ट ना करे, अनटिल है ना, ना करे, तब तक एक बॉडी अपने मोशन को वो कंटिन्यू करता है, अपने स्टेट को कंटिन्यू करता है। जिस मोशन से ये मूव कर रहा है उसी मोशन में रह जाता है, और अगर रुका हुआ है तो रुका ही रह जाता है। जैसे ही unbalanced force एक्ट करता है उसका जो स्टेट है वो चेंज हो जाता है। ऑप्शन बी ये तो नहीं होगा, balanced force अगर आप अप्लाई करें तो ये ऐसे ही रह जाएगा, मोशन में अगर है तो उसी मोशन में ये कंटिन्यू करेगा, रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रह जाएगा। तो ये अनटिल है, इस, इस वर्ड पे ध्यान दें।
ऑप्शन तो ये गलत हो गया। ऑप्शन सी देखते हैं, objects in motion naturally come to rest, ऐसा तो नहीं है, ये तो एरिस्टोटल ने कहा था, लेकिन वो तो बाद में चल के हमें पता चला कि ये सही नहीं है, तो ये भी गलत है। अपने आप ये रेस्ट में नहीं आता है। जो हमें दिखता है कि अपने आप एक बॉल मूव करते करते, रोल करते करते रुक जाता है, वो friction के कारण रुकता है, वो एक unbalanced force वहाँ पर एक्ट करता है, इसीलिए वो रुकता है, नेचुरली नहीं रुकता है। नेचुरली इसका जो नेचर है बॉडी का, जो मैटर का नेचर है, वो ऐसा होता है कि अगर वो रुका हुआ है तो वो हमेशा रुका हुआ रहेगा, अगर जब तक आप एक्सटर्नल force इसमें unbalanced force आप, आप अप्लाई नहीं करते हैं। और अगर ये मोशन में है तो ये इसी मोशन को कंटिन्यू करेगा स्ट्रेट लाइन में, जब तक कि बाहर से एक्सटर्नल unbalanced forces एक्ट ना करें। अगला question, in order for a 3 kilogram block to maintain, maintain, maintain a velocity of 6 meter per second on a frictionless surface, यहाँ friction नहीं है, how much force must be applied? मान ले ये सरफेस है और एक ब्लॉक है, 3 किलोग्राम का ब्लॉक है, ये मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में 6 मीटर पर सेकेंड के velocity से मूव कर रहा है, और यहाँ इस सरफेस में कोई भी friction नहीं है। Friction नहीं है तो इसे रोकने वाला force जो है वो तो एब्सेंट है, तो इसे रोकने वाला force अगर कोई एब्सेंट हुआ, इस पे किसी भी तरह का force अगर अप्लाई ना हुआ, friction एक्ट नहीं कर रहा, मान ले एयर रेजिस्टेंस जो है वो भी, वो भी ज़ीरो है friction के साथ साथ, तो ऐसे केस में इसे पीछे धकेलने वाला force कोई नहीं है, इस पे कोई force ही नहीं लग रहा, ये सिर्फ 6 मीटर पर सेकेंड से ये स्लाइड करते जा रहा, करते जा रहा। तो क्या इस स्टेट में इसे रखने के लिए, ये मेंटेन करने के लिए, in order for 3 kilogram block to maintain, इसी velocity को मेंटेन करने के लिए क्या बाहर से कोई force की ज़रूरत है? नहीं है। तो how much force must be applied? 0 newton. 18 newton तो नहीं होगा, force ही लगाने की ज़रूरत नहीं है, 2 न्यूटन भी नहीं होगा, 0 न्यूटन होगा। ऑप्शन डी भी देख ले एक बार, any set of balanced forces, ये भी तो सही है। अगर ये मूव कर रहा है बॉडी 6 मीटर पर सेकंड के velocity से, और आप अगर balanced forces लगाते हैं, इधर से एक force, इधर से एक force, 1 न्यूटन का, 1 न्यूटन का, तो फिर ये दोनों तो एक दूसरे को कैंसिल कर देगा, और नेट force जो होगा इस केस में, net force is equal to 0 newton. तो मतलब नेट force कोई लगा ही नहीं, नेट force नहीं लगेगा तो इसका मोशन में कोई चेंज नहीं होगा। तो ये भी सही आंसर है, any set of balanced forces, ये इसके मोशन पे कोई इफेक्ट नहीं डालता है balanced forces, जैसा है इसका मोशन वैसा ही रह जाएगा।
Last question, A 3 kg block is moving with a velocity 6 meter per second on a surface. यहाँ पर friction present है, यहाँ पर friction है। How much force must be applied to maintain its velocity? ये किस पे डिपेंड करेगा? ये friction पे डिपेंड करेगा। यहाँ पर देखिए ये ब्लॉक स्लाइड कर रहा है 6 मीटर पर सेकंड के velocity से, और यहाँ पर एक फ्रिक्शनल force है, इसे पीछे की तरफ धकेल रहा है। तो हमें यहाँ पर एक सेट ऑफ balanced forces बनाना होगा, तब जाके ये अपने मोशन को कंटिन्यू करेगा। इसका मतलब हम जो इस पे अप्लाई करेंगे force, हम जो धकेलेंगे इसे ऑब्वियसली friction के अपोजिट डायरेक्शन में धकेलेंगे, हमें इस friction को कैंसिल करना है ना। तो हम जो भी force अप्लाई करेंगे उसका मैग्नीट्यूड और इस फ्रिक्शनल force का मैग्नीट्यूड जब सेम होगा उस समय ये बॉडी अपने मोशन को कंटिन्यू करेगा, 6 मीटर पर सेकंड से ही मूव करेगा, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में जब ये F इसका मैग्नीट्यूड और ये फ्रिक्शनल force ये दोनों जब बराबर हो जाएगा उस समय ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देगा, बैलेंस कर देगा, तो इसका जो मोशन है वो उसी मोशन में ये कंटिन्यू करेगा। तो यहाँ पर, यहाँ पर हमें क्या कहना होगा, देखिए 0 न्यूटन तो नहीं, हम जो force अप्लाई करेंगे वो फ्रिक्शनल force के बराबर होना चाहिए। तो हम ऐसे कैसे कह सकते हैं कि 18 न्यूटन होगा? हम नहीं कह सकते 18 न्यूटन होगा या 2 न्यूटन होगा, इस तरह से कहना ही संभव नहीं है, क्योंकि यहाँ पर डेटा, सफिशिएंट डेटा ही नहीं है। Frictional force, this frictional force depends upon roughness. ये जो दो सरफेसेस हैं, इस बॉडी का निचला सरफेस और जिस सरफेस में ये स्लाइड कर रहा है उसका ऊपरी वाला सरफेस, इन दोनों के रफनेस पे डिपेंड करता है। और साथ ही साथ एक और चीज़ पे ये डिपेंड करता है, इस बॉडी का जो वेट है, और भी डिटेल्स में आप जानेंगे इसके बारे में आगे चल के। इसके वेट पे, फिलहाल इसके वेट पे ये डिपेंड करता है। वैसे ऊपर से अगर कुछ दबा देते हैं आप, इसे नीचे की तरफ पुश करते हैं तो फ्रिक्शनल force और बढ़ जाता है। इसके वेट के साथ साथ ये वाला जो force है, मान लें एफ डैश से आप इसे नीचे की तरफ भी पुश कर रहे हैं तो वो भी उसके साथ जुड़ जाता है। तो ये सारे जो चीज़ें हैं ये तो हम आगे चल के जब friction पढ़ेंगे खासकर इलेवेंथ में, तब तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो ही जाएगा। फ़िलहाल अभी मैं आपको बर्डन नहीं देना चाहता। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि ये फ्रिक्शनल force जो है ये रफनेस पे डिपेंड करता है, ये बॉडी के वेट पे डिपेंड करता है। तो हम ऐसे सिंपली हम ये कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं कि 18 न्यूटन होगा या 2 न्यूटन होगा सिर्फ इस डेटा से। तो ये दोनों ऑप्शन हम चूज़ नहीं करेंगे। क्या ज़ीरो न्यूटन सही होगा? अगर ज़ीरो न्यूटन हुआ, अगर ये हम force लगा ही ना, हम ना लगाए force, उस समय फ्रिक्शनल force तो एग्जिस्ट कर जाएगा, तो फ्रिक्शनल force इसे रोक देगा, तो ये भी गलत आंसर है।
सही आंसर क्या होगा? हमें उतना ही फोर्स अप्लाई करना होगा which is equal to frictional force. और थोड़ा डिटेल्स में बता दूं कि इन दोनों का जो डायरेक्शन होगा, इन दोनों का जो फोर्स हम लगाएंगे और जो फ्रिक्शनल फोर्स यहाँ पर एक्ट कर रहा, इन दोनों का डायरेक्शन इक्वल का मतलब है मैग्नीट्यूड सेम होगा। इक्वल से हमारा मतलब है कि मैग्नीट्यूड, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा, लेकिन डायरेक्शन जो है, डायरेक्शन को अपोजिट होना होगा। Direction should be opposite to each other, direction opposite होगा। तो बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अब अगले वीडियो में हम Newton second law of motion पे बात करेंगे। उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ पर स्क्रीन पे मिल जाएगा, वहाँ क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि इस पूरे चैप्टर का जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो आई होप कि अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.